हम लोग आज सेशन को शुरू करेंगे। देखो आज मैं बिल्कुल नया लेसन पढ़ा रहा हूँ, स्टार्ट से बताऊंगा, सारे बेसिक पॉइंट बताऊंगा। तो मेरा रिक्वेस्ट यही है आप सभी लोगों से कि आज का सेशन ज़रूर अच्छे से अटेंड करें, क्योंकि आज जो बेसिक होगा उसी के ऊपर पूरा लेसन चलेगा। तो बाकी टाइप बदलते रहते हैं, लेकिन जो एक बेसिक कॉन्सेप्ट होता है हर एक लेसन का वो नहीं बदलता, वो वैसा ही रहता है। तो मेरा यही रिक्वेस्ट है कि आप सब लोग अच्छे से पढ़ाई करें बिना किसी इश्यूज़ के। तो जल्दी से सब लोग आ जाइए, बाकी लोग भी जल्दी से आ जाइए, तो हम लोग सेशन को शुरू करेंगे। जल्दी से बाकी लोग आ जाइए तो हम लोग सेशन को शुरू करेंगे, ठीक है। Time and tides wait for none, मतलब समय तो समय कभी किसी का इंतज़ार नहीं करता, वो हमेशा आगे बढ़ता है। तो जो उसके साथ चलता है वो सक्सेस होता है, जो उसका इंतज़ार करता रहता है वो सक्सेस नहीं होता। तो समय आपका इंतज़ार नहीं करेगा, तो आप भी सही समय का इंतज़ार मत कीजिए, क्योंकि कोई भी काम शुरू करने का कोई सही समय होता ही नहीं है। एक्चुअली सही समय वो होता है कि आपने काम शुरू किया और चीज़ों को बेटर कर लो, क्योंकि कभी भी कोई परफेक्ट टाइम नहीं होता कुछ शुरुआत करने की। और अगर आप वो वेट करते रहेंगे कि एक दिन आएगा, अच्छा वाला टाइम आएगा, वो अच्छा टाइम कभी नहीं आता। तो टाइम को अच्छा बनाना पड़ता है, स्मार्ट वर्क से, हार्ड वर्क से, इनोवेशन से, इन सब चीज़ों से हम लोग टाइम को अच्छा बनाते हैं। टाइम अच्छा कभी होता नहीं है। तो जिनके टाइम अच्छे चल रहे हैं, समझो उन्होंने बहुत स्ट्रगल की है लाइफ में, और तब उनके टाइम अच्छे चल रहे हैं, क्योंकि वो अच्छे टाइम नहीं चलते, टाइम को अच्छा चलाना पड़ता है। तो उसके लिए आपके हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क ही रिस्पॉन्सिबल है। आप जितना अच्छा काम करोगे उतना आपका टाइम अच्छा चलेगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे। बहुत सारे बच्चे आ गए हैं। राधा, संकेत पाटिल गुड इवनिंग बेटा, Manish good evening, Samarth good evening, Ankit Anand good evening. तो चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे, धीरे धीरे करके बच्चे जुड़ते रहेंगे, आते रहेंगे, वो आ भी रहे हैं, तो हम लोग आगे बढ़ेंगे। आज का जो मेरा कॉन्सेप्ट है Compound Interest, तो पहले मैं उसका कुछ बेसिक फंडा बताऊंगा, और उससे पहले मैं एक और बात बता दूं कि मैं इससे पहले कई वीडियोस दे चुका हूं, पढ़ा चुका हूं, जिसमें मैंने फ्रैक्शंस बता दिए। तो आज फिर से मैं फ्रैक्शन बता के टाइम नहीं करूंगा उसको बर्बाद। तो आप लोग फ्रैक्शंस के लिए मैंने और भी कई लेक्चर्स लिए हैं जिसमें परसेंटेज के फ्रैक्शंस बताए थे, मैंने GD वाली बैच में भी बताया था। तो मुझे लग रहा है कि आज के दौर में सबको फ्रैक्शंस तो पता होता है, और मैंने भी पढ़ा दिया है, तो आपको फ्रैक्शंस कर लेने हैं। अब हम उस फ्रैक्शंस का रियल में यूज करेंगे और क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम लोग सेशन को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो लेसन है उसका नाम है Compound Interest. Compound Interest, तो Compound Interest इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज।
चक्रवृद्धि ब्याज। अब देखो भाई, चक्रवृद्धि ब्याज सिंपल इंटरेस्ट से तो बिल्कुल अलग होता है। और ये समझने से पहले पहले एक छोटा सा एक एग्जांपल देता हूँ, शायद आप में से भी ज़्यादातर लोगों ने देखा होगा। अक्षय कुमार की एक मूवी थी, मुझे याद नहीं मूवी का नाम क्या है, बट वो नोट गिन रहा होता है, ठीक है। तो वो नोट गिनता है ना, तो बहुत सारे नोट होते हैं। अपने एक दोस्त को बोलता है एक नोट तेरा, फिर वो एक अपने ले लेता है, बोलता है एक मेरा, फिर अपने दोस्त को एक और देता, बोलता है दो तेरा, फिर उसमें से दो वो खुद उठा लेता है कि दो मेरा, फिर अपने दोस्त को एक ही देता है, बोलता है तीन तेरा, और उसमें से फिर वो तीन उठा के बोलता है तीन मेरा, और फिर बोलता है ये बराबर बराबर हो गया। तो आज के टाइम में भाई बैंक वाले यही कर रहे हैं। बैंक वाले ये जो Compound Interest लगा रहे हैं, ये जो ई एम आईज आता है सब पे Compound Interest लगा रहे हैं, और ऐसे ही बैंक वाले इतना ज़्यादा इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं। फिर आपको प्यार से बोलेगा सर बैंक में आने के लिए थैंक यू सर, आपको अच्छा लगा ना सर, आपको लोन लिया आपने, कैसा मज़ा आया। तो आपको शुरुआत में तो बड़ा मज़ा आता है भैया, रोकड़ा जब आती है ना अकाउंट में तो मज़ा आता है, लेकिन उसको पेमेंट करने में फिर बहुत तकलीफ होती है, क्योंकि लोन तो 10 लाख लेते हो और शायद 20 साल की ईएमआई में 20 लाख पेमेंट करनी पड़ती है। तो ये है Compound Interest. Compound Interest यानी कि बहुत स्पीड में बढ़ता है, तो कभी भी भूल के भी Compound Interest पे मत लेना भाई कोई सामान। चलो अब हम मैथ के हिसाब से चलें अगर Compound Interest में, तो कुछ ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। Compound Interest का मतलब होता है इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट में इंटरेस्ट लगता है, Compound Interest में क्या होता है, इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट लग जाता है। हालांकि ये सब कॉन्सेप्ट बहुत पुराना हो चुका है, अपने को जो सम करना है उसके लिए इन चीज़ों की इतना कुछ रिक्वायर्ड है नहीं। बस मैंने बेसिक फंडा बताया कि Compound Interest में क्या होता है, इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट लग जाता है। जैसे मान लो बेसिक एग्जाम्पल लोगे, समझो आपने एक हज़ार रुपये का लिया किसी से, एक हज़ार रुपये उधार लिया, दस परसेंट पे उधार ले लिया आपने, तो क्या होगा, एक साल के बाद आप क्या करोगे, एक हज़ार रुपये तो उसे दोगे ही दोगे, प्लस इस एक हज़ार का दस परसेंट भी उसे दोगे, यानी कि सौ रुपये। एक हज़ार का दस परसेंट कितना होता है, सौ रुपये, मतलब उसे ग्यारह सौ रुपये दोगे एक साल के बाद, ठीक है, आफ्टर वन ईयर। लेकिन दूसरे साल क्या होगा, दो साल के बाद क्या प्रॉब्लम होगी, दो साल के बाद प्रॉब्लम होगी कि आपको ये ग्यारह सौ तो देना ही देना है, अब इस ग्यारह सौ के ऊपर ग्यारह सौ तो दोगे दोगे, प्लस इसके ऊपर भी आपको ब्याज देना पड़ेगा दस परसेंट का। तो प्रॉब्लम क्या हो रहा है समझो, देखो हमने तो हज़ार ही लिया था ना, तो ये दस परसेंट यानी कि सौ रुपया इसमें जुड़ा, ये जो इसका दस परसेंट यानी कि सौ रुपया इसमें जुड़ गया, तो अब तो इसके ऊपर और इसके ऊपर भी ब्याज लग रहा है। मतलब कहने का मतलब यही है कि Compound Interest में इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट लगता है।
यानी कि प्रीवियस इंटरेस्ट जुड़ता रहता है अगली बार फिर से और उसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा। तो आपको ये चलो कॉन्सेप्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। हाँ, Kavita good evening, Aarti good evening, Rashmi good evening, Pushpa good evening, Janvi good evening, Bhumika good evening. चलो तो आपको ये समझना जरूरी है। आपको एक बात समझ लो, हमेशा जो Compound Interest में है, सीआई में क्या होता है, शॉर्ट में Compound Interest को सीआई कहते हैं। भाई हर अगले साल आपको पीछे के सभी साल के पैसे जोड़ के ब्याज भरने पड़ते हैं, ये बात ध्यान रख लेना। बाकी सब तो मैं फ्रैक्शन से बताऊंगा, कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए तो अब हम लोग जो है ना समझ लेते हैं एग्जैक्टली Compound Interest के चार पांच टर्म्स है जो आपको आना चाहिए। सबसे पहला प्रिंसिपल। Compound Interest में क्या होता है, प्रिंसिपल होता है। आपके स्कूल में भी होता था, ये वो वाले प्रिंसिपल नहीं है, इसको कहते हैं मूलधन। प्रिंसिपल मतलब होता है मूलधन, और मूलधन का मतलब होता है कि जो भी पैसा आप किसी से लेते हैं या फिर देते हैं, अगर आपने लोन लिया या फिर दिया तो इसको कहते हैं हम लोग मूलधन, राइट। उसके बाद दूसरा होता है अमाउंट। अब अमाउंट को हिंदी में कहते हैं मिश्र धन, और मिश्र धन का मतलब होता है कि जो भी प्रिंसिपल आपने लिया प्लस उसके साथ जो उसके ऊपर ब्याज भरोगे उसको कहते हैं मिश्र धन। मूलधन तो जो था सो था, इसके ऊपर ब्याज भरोगे उसको कहते हैं मिश्र धन। तो I hope ये भी चीज़ क्लियर हो गया आपको। उसके बाद एक होता है रेट, या रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कहते हैं, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट। यही सबसे मेन है आपकी इस पूरे लेसन में, हमें इसी के ऊपर सारा क्वेश्चन करना है, यानी कि ब्याज दर, जो भी ब्याज लगता है उसका दर। और चौथा जो टर्म्स है इसका वो होता है टाइम। टाइम का मतलब होता है जितने समय के लिए आप ब्याज पे ले रहे पैसा, वो ये हो गया टाइम। हमें ये चार चीज़ें पढ़ना है, यही चार चीज़ें निकालना है। क्वेश्चन कितना घुमा फिरा के आए, कुछ भी करके दे, हमें फाइनली क्या करना होता है कि ये चार चीज़ें ही एग्जाम्पल्स में यानी कि क्वेश्चंस में निकालने होते हैं। तो ये चार चीज़ें हम लोग कैसे निकालेंगे, शॉर्ट मेथड से कैसे निकालेंगे, मैं वो बता रहा हूँ आपको। एक फॉर्मूला क्या है, ये यहाँ आ गया है, अमाउंट बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, ये ध्यान रख लेना है बस। और बाकी आपको कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपको कोई फॉर्मूला नहीं समझाने वाला हूँ, मैं डायरेक्टली आपको फ्रैक्शन मेथड से बताऊंगा। इस मेथड में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ध्यान रखना है, यानी कि जो परसेंटेज में देता है हमें उसी की फ्रैक्शन वैल्यू बनानी है और सारे क्वेश्चन सॉल्व करना है। देखो मैं आपको एक एक करके चार एग्जाम्पल समझाऊंगा, चार से पाँच। पहला एग्जाम्पल मैं समझा रहा हूँ, मैं पहले एग्जाम्पल ले रहा हूँ, उसके थ्रू जाऊँगा कि हम प्रिंसिपल कैसे निकालेंगे, इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, उसके बाद सीआई कैसे निकालोगे, फिर रेट कैसे निकालोगे और टाइम कैसे। ये चार चीज़ पहले बता दे रहा हूँ कैसे निकालोगे। तो चलो मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लो कि प्रिंसिपल हज़ार रुपये, ठीक है, रेट जो है टेन परसेंट का होता है, और मान लो टाइम है दो साल, टू इयर्स।
ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन में हम निकालना सीखेंगे Compound Interest. बिना किसी फॉर्मूले के बता रहा हूँ, पी वन आर एन वो वाला फॉर्मूला नहीं लगा रहा हूँ मैं, समझो पहले। अगर क्वेश्चन दे कि एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत ब्याज दर से दो साल के बाद में चक्रवृद्धि ब्याज कितना मिलेगा, ये क्वेश्चन देगा, हिंदी में ऐसा लिखा रहेगा। तो आपको कैसे बनाना है, आपको खाली रेट ऑफ इंटरेस्ट का फ्रैक्शन बना लेना है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, देखो दस परसेंट है। मैं आपको पहले से बता चुका हूं कि दस परसेंट का फ्रैक्शन एक बट्टे दस होता है, जो आपको आई होप सबको पता ही होगा। तो भी देख लो, दस परसेंट का मतलब होता है ten by hundred, zero zero काटोगे तो हो जाएगा एक बट्टे दस। अब हर बार ये नहीं बताऊंगा मैं, ये आपको पहले से पता होना चाहिए और होगा, मैंने लेसन में पढ़ाया है ये। तो आपको क्या रखना, देखो ये आपका हमेशा होगा प्रिंसिपल और ये होगा आपका Compound Interest. समझ में आ गया, या इंटरेस्ट बोल दो, ये प्रिंसिपल होगा, ये इंटरेस्ट। जब आपको रेट दस परसेंट जितना परसेंट देगा ना, इसका फ्रैक्शन बनाओगे, नीचे वाला हमेशा होगा प्रिंसिपल, ये वाला होगा इंटरेस्ट। तो अमाउंट बराबर क्या होता है, अमाउंट बराबर होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो प्रिंसिपल में इंटरेस्ट, देखो यहाँ पे प्रिंसिपल हो जाएगा आपका दस यूनिट या दस रुपये मान लो, यहाँ पे अमाउंट क्या होगा, अमाउंट बराबर प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, तो दस में ये एक जोड़ दोगे तो ग्यारह हो जाएगा आपका अमाउंट। तो हमेशा ये वाला वैल्यू को समझना है प्रिंसिपल, ये वाला वैल्यू को समझना है आपको अमाउंट। और इनके बीच का जो डिफरेंस होता है, इनके बीच का जो डिफरेंस होगा यही होगा Compound Interest. तो दस और ग्यारह के बीच में एक रुपये का डिफरेंस, मतलब यहाँ पे Compound Interest एक रुपये हो रहा है। तो ये बात ध्यान रखना, आपको ऐसा ही समझना है हर बार कि ये प्रिंसिपल, ये अमाउंट, प्रिंसिपल नीचे वाला वैल्यू होता है ये, इंटरेस्ट ये है, और अमाउंट बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो इस दस में ये एक जोड़ के ग्यारह हो जाएगा। यही कॉन्सेप्ट हर बार लगाना है, इसके अलावा कोई ज़्यादा लॉजिक लगाने की ज़रूरत नहीं है। और आपको ये ध्यान रखना इस कॉन्सेप्ट में। चलो अब मैं पूरा सवाल सोल्व करके देता हूँ आपको, ये वाला सवाल कि अगर ये क्वेश्चन आए तो कैसे करोगे। आपको ऐसे करना सीधा, आप इतना सारा समझ गए होगे, आपको डायरेक्टली दस परसेंट दिया है तो आप समझ जाओगे एक बट्टे दस होगा। तो मतलब दस रुपये का कोई सामान जो है ना ग्यारह रुपये का हो जाएगा भाई एक साल में। दस रुपये का सामान ग्यारह का हो जाएगा एक साल में। यही ध्यान रखना हमें, क्योंकि दस परसेंट बराबर एक बट्टे दस, तो दस का सामान एक रुपये ब्याज जुड़ जाएगा। क्यों ऐसा लिखेंगे, हर बार ऐसे ही लिखना आपको, यहाँ प्रिंसिपल लिखना, यहाँ अमाउंट लिखना, ठीक। अब देखो जब आपको दो साल देगा, ये जो कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ मैं, इस कॉन्सेप्ट पे सारे सवाल हो जाएंगे सीआई के सॉल्व। जब आपको दो साल टाइम देगा, जितने साल देगा ना उतना इसका पावर कर देना, दो। अगर तीन साल देगा तो तीन पावर करने का, चार साल देगा तो चार पावर करने का, दो साल दे रहा है तो दो पावर करने का आपको। तो दस का स्क्वायर करोगे तो हो जाएगा सौ, और इसका स्क्वायर करोगे तो होगा 121, मतलब 100 यूनिट जो है 121 यूनिट हो जाएगा। अगर मान लो मूलधन होता, हमारा प्रिंसिपल 100 यूनिट होता तो हमारा अमाउंट होता 121 और इसके बीच में Compound Interest होता 21 रुपये। समझ में आ गया? 100 अगर प्रिंसिपल होता तो 121 अमाउंट और बीच का डिफरेंस होता है Compound Interest. लेकिन इस सवाल में तो प्रिंसिपल 1000 दे रखा है, इस सवाल में तो प्रिंसिपल कितना दिया है, 1000 है, तो मतलब 100 यूनिट ना होके ये तो 1000 है, यानी कि 100 से कितना ज़्यादा है? तो आप बोलोगे सर 10 गुना ज़्यादा है, दिख रहा है ना? या आप इस 100 से इसको डिवाइड कर दो तो भी 10 आएगा। तो भाई इस 100 से ये 10 गुना है, इसका मतलब पूरे सवाल के हर चीज़ 10 गुना होगा। तो 100 ये है, ये 10 गुना, इसका मतलब अगर अमाउंट पूछता तो इसको 10 से गुना करोगे, अगर सीआई पूछा है तो इसको 10 से गुना करोगे, तो 21 गुने 10 हो जाएगा 210 रुपये इसका Compound Interest. जो ये सवाल है कि एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत ब्याज दर पे 2 साल में इसका चक्रवृद्धि ब्याज कितना आएगा, 210 रुपये आएगा। I hope इतनी चीज़ों में आपको कोई डाउट नहीं होगा, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर, उसके बाद सारे सवाल जल्दी जल्दी बन जाएंगे, टेंशन मत लो बिल्कुल आप लोग। तो I hope everything is fine now, कोई तकलीफ नहीं है ना किसी को, बाकी कोई प्रॉब्लम, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम, सब ठीक है? चलिए तो हम अगले क्वेश्चन की तरफ, आगे कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। फिर ये वाला मैंने आपको बता दिया, इससे हमने क्या सीखा, Compound Interest कैसे निकलता है ये सीख लिया कि आपको इनके बीच का डिफरेंस है, और यही कॉन्सेप्ट हर बार लगाना है आपको, जितने साल उतनी पावर करोगे, ये भी याद रख लेना आपको। चलिए अब हम लोग एक और इसमें सीआई सीख लिया, अब अमाउंट निकालना सीखेंगे। क्वेश्चन में यही वाला रिपीट कर दूंगा हर बार। प्रिंसिपल है एक हज़ार रुपये, समझने आसान हो जाएगा इसलिए। रेट है मान लो दस परसेंट का, टाइम है आपका दो साल का, और इस बार पूछे बताओ कि अमाउंट कितना होगा। तो क्वेश्चन में देगा आपको कि एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत ब्याज दर से दो साल के बाद कितना हो जाएगा। इंग्लिश में देगा what would be amounts to, याद रखना कितना हो जाएगा, ऐसा लिखा रहेगा कि भाई एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत ब्याज दर पे दो साल के बाद कितना हो जाएगा, तो समझ लेना कि अमाउंट की बात कर रहा है, ठीक है। तो जब ऐसा होगा तो आपको बस अब देखो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, दस परसेंट मतलब आप समझ जाओगे कि दस रुपये का समान हो जाएगा ग्यारह का, या दस यूनिट ग्यारह यूनिट होगा। क्यों कैसे हो रहा पता है ना, एक बट्टे दस, तो दस में ये इंटरेस्ट जोड़ के ग्यारह, और हमेशा ये होता है प्रिंसिपल और ये वाला होगा अमाउंट, इनके बीच का डिफरेंस होता है सी आई। अब यहाँ हमें ये देखना है, हमें तो निकालना अमाउंट है, टाइम है दो साल भाई, तो इसका पावर करोगे दो, तीन साल होता तो पावर तीन, चार साल होता तो पावर चार करते हैं, तो दो करोगे यानी कि सौ यूनिट की जगह जो है ना, अब ये कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। अब एक और बात बता रहा हूँ बेटा, देखो जब थोड़ा सा कर लोगे ना तो दस से ग्यारह लिखना भी नहीं है, दस परसेंट मतलब आप समझ जाओगे दस से ग्यारह होता है, दो साल मतलब सीसा सौ से एक सौ इक्कीस लिखोगे, समझ लो ना, दस परसेंट मतलब दस से ग्यारह, तो दो पावर लगेगा, मतलब 100 से 121 सीधा लिखने की जरूरत है, ये लिखना भी नहीं है। मैं पहली बार बता रहा हूँ आप लोगों को समझाने के लिए लिख रहा हूँ। तो देखो 100 रुपये का प्रिंसिपल है, 121 रुपये इसका अमाउंट हो जाता है, लेकिन यहाँ तो प्रिंसिपल भाई 1000 रुपये है, तो यही कंपेयर करना भाई, यहाँ तो 1000 रुपये है, इसका मतलब इससे कितना गुना, 10 गुना है, इससे कितना गुना, 10 गुना है, तो ये भी इससे 10 गुना होगा, तो यानी कि ये क्या होगा, 1210 रुपये हो जाएगा इसका अमाउंट। तो इस तरह से आप अमाउंट निकालोगे किसी भी क्वेश्चन का इस पूरे Compound Interest में। जब आपको अमाउंट निकालना है तो आप इस तरह से निकालोगे, रेट के हिसाब से सारा चलना है। अमाउंट के टाइम रेट दिया ही रहेगा, जब आपको अमाउंट निकालने को बोलेगा, जब प्रिंसिपल निकालने को बोलेगा तो भी रेट दिया ही रहेगा, तो इस तरह से निकाल लोगे। I hope ये चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। हाँ अंकित, ऑल गुड ना, ठीक। चलो तो अब हम लोग अगला कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। I hope ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर है। तो आपको रेट निकाल, मैंने आपको क्या क्या सिखा दिया, मैंने आपको सीआई निकालने का कॉन्सेप्ट बता दिया है, मैंने आपको अमाउंट निकालने का कॉन्सेप्ट बता दिया है। चलो अब प्रिंसिपल निकालने का कॉन्सेप्ट बताता हूँ। अब क्वेश्चन ये देगा, देखो कि सम ऐसा करके देगा, कुछ पैसा, ठीक है, सम मनी ऐसा करके देगा, कुछ पैसा दिखा है, समझ जाना प्रिंसिपल निकालने को बोल रहा है, कुछ पैसा स्टार्ट में सम मनी होगा, मिसिंग रहता है। कुछ पैसा जो है ना बोलेगा कि दो साल में, समझ रहे हो, दो साल में दस परसेंट ब्याज दर से बारह सौ दस रुपये हो जाता है। कुछ पैसा दो साल में दस प्रतिशत ब्याज दर से बारह सौ दस हो जाता है। तो बोलेगा बताओ वो पैसा क्या है, मतलब यहाँ आपको प्रिंसिपल ही निकालने को पूछ रहा है। तो जब आपको प्रिंसिपल निकालने को पूछेगा तो आपको बस रेट ही तो पता करना है, रेट तो है ही। तो मतलब आप समझ गए ना, ये दस परसेंट मतलब दस रुपये का सामान ग्यारह का होगा, दो साल है तो दोनों का पावर करोगे मतलब सौ रुपये का सामान एक सौ इक्कीस का हो जाएगा। इसके लिए थोड़ा सा फ्रैक्शन प्रैक्टिस कर लेना, जो पहली बार पढ़ रहे हो तो अगर तकलीफ हो रहा हो तो फ्रैक्शन प्रैक्टिस कर लेना। सौ का सामान एक सौ इक्कीस का होगा। इस बार क्या दिया है, देखो ये होता है प्रिंसिपल, ये होता है अमाउंट। तो आपको ध्यान रखना क्या बोल रहा है कि कुछ पैसा मतलब प्रिंसिपल मिसिंग है, तो दिया क्या है अमाउंट। तो भैया इसका वैल्यू दिया है इस बार बारह सौ दस रुपया, तो इसका वैल्यू मतलब ये इससे दस गुना है। देखो इसको दस से गुना करेंगे तो बारह सौ दस आएगा, तो इसका दस गुना है तो इसका मतलब इसका भी दस गुना होगा, वही असली प्रिंसिपल होगा। तो मतलब ये हो जाएगा हज़ार रुपये। ये हो गया आपका प्रिंसिपल, जो इससे पहले क्वेश्चन में हम कर रहे थे। तो आपको यही ध्यान रखना है कि दिया क्या है, जो दिया उससे कंपेयर करके एक यूनिट निकाल लोगे, फिर इसको मल्टीप्लाई कर दो, आ जाएगा। ठीक है, बस इसी तरह से क्वेश्चन करने हमें। तो इससे आपको प्रिंसिपल निकालना अब आ गया कि प्रिंसिपल कैसे निकालोगे। जब क्वेश्चन आएंगे तो आगे हम करेंगे सभी तरह के क्वेश्चन, उसमें प्रिंसिपल, अमाउंट, रेट, टाइम सब निकालने को मिलेगा, अलग अलग तरह के क्वेश्चन भी होंगे। हाँ गुड इवनिंग सनी बेटा, ठीक है। तो इस तरह से हमें सब कुछ क्लियर करना है। देखो मैंने तीन चीज़ें बता दी, अब हम सीखेंगे रेट और टाइम निकालना। मैं एक ही में बता दे रहा हूँ, रेट और टाइम निकालना। देखो सेम क्वेश्चन होगा, आप देगा क्वेश्चन कि एक हज़ार रुपये, देखो ये ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये दोनों पॉइंट सीख लो भाई, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि रेट और टाइम निकालने में फंसते हैं लोग और वही इस ट्रिक से बहुत आसानी से बन जाएगा। अब देगा एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत के ब्याज दर से, एक हज़ार रुपये टेन परसेंट के इंटरेस्ट से, ठीक है, दो साल में। ये सारे चीज़ें नहीं, आप एक चीज़ पहले हम मिसिंग कर लेते हैं, यहाँ टाइम निकालो, टाइम मिसिंग दे देगा आपको, टाइम नहीं होगा, और अमाउंट देगा बारह सौ दस। मतलब क्वेश्चन देगा कि एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत के दर से कितने साल में बारह सौ दस रुपये हो जाएगा। एक हज़ार रुपये दस परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट से कितने सालों में बारह सौ दस रुपये हो जाएगा। मतलब हमें निकालना है टाइम, क्या निकालना है, टाइम। तो आपको ये लिखना, देखो ये प्रिंसिपल है, ये तो समझते हो ना कि भाई मूलधन है, इतना पैसा लिया है इतना चुका रहा है, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे एक हज़ार रुपये से हो जाएगा बारह सौ दस रुपये। ये प्रिंसिपल, ये अमाउंट, अपने ट्रिक में यही लग रहा था ना, यहाँ हम लोग हर बार प्रिंसिपल लिखते थे, यहाँ अमाउंट। तो आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि इसको पहले काट दो जितना कटेगा, तो ये सौ से एक सौ इक्कीस हो गया। लेकिन यहाँ पर रेट तो दे रखा है ना भाई, तो रेट के हिसाब से एक साल में दस रुपये हो जाएगा ग्यारह रुपये। दस परसेंट का मतलब तो यही होता है, एक साल में दस रुपये हो जाएगा ग्यारह रुपये। तो एक बात बताओ भाई, ये दस रुपये ग्यारह रुपये एक साल में होता है, तो कितने साल में ये दस रुपये सौ रुपये हो जाएगा? मतलब इसका पावर कितना करोगे, दो, इसका भी पावर करोगे दो, तो ये इतना हो जाएगा। तो ये जो पावर आया ना, यही आपका टाइम है। तो ये इससे क्या निकाल लोगे, आपका टाइम कितना हो रहा है, टू इयर्स हो रहा है। याद रख लेना आपको अब से। अब क्या करना है आपको, टाइम मतलब पावर, क्या ये पॉइंट याद कर लो, टाइम मतलब पावर। जब जब आपको टाइम निकालना होगा तो आपको रेट तो देगा, तो रेट यहाँ नीचे लिखोगे और यहाँ प्रिंसिपल और अमाउंट देगा, इसको काट देना जितना कट कर सकते हो। उसके बाद देखना इसका पावर कितना करने पे ये आ रहा है, दो पावर किया तो इसका मतलब रेट है दो साल, तीन पावर करना पड़ता है तो रेट होता है तीन साल, चार पावर करना पड़ता है तो रेट होता है चार साल। तो बस यही पॉइंट ध्यान रखना, टाइम मतलब पावर। ऐसे भी असली में टाइम का मतलब पावर ही होता है भाई, जो टाइम समझते हैं वो पावर समझते हैं। तो टाइम मतलब पावर है यहाँ पे, तो आपको यही चीज़ें क्लियर करनी है कि टाइम मतलब पावर। तो I hope everything gonna be all right, आपको समझ में आ गया होगा कि टाइम कैसे निकालोगे। इसका क्या ध्यान रखना है, टाइम मतलब पावर, जब भी टाइम निकालना पावर देखना है, ठीक है। इसको याद ही कर लेना दो चार बार प्रैक्टिस करके। अब देखो टाइम के अलावा रेट कैसे निकलेगा। रेट के लिए भी ऐसे क्वेश्चन देगा भाई, प्रिंसिपल है एक हज़ार रुपये, ठीक है, और अमाउंट दे देगा है बारह सौ दस रुपये, और टाइम आपको इस बार देगा दो साल है, बोलेगा रेट कितना होगा बताइए। फिर ये क्या बोलेगा, हज़ार रुपये दो साल में बारह सौ दस रुपये हो जाता है, तो कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट से या कितने परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट से हज़ार रुपये दो साल में बारह सौ दस रुपये हो जाएगा, आपको ये क्वेश्चन देगा। फिर से वही करना है, हम लोग क्या ट्रिक लगा रहे हैं, इधर लिखते हैं प्रिंसिपल, इधर लिखते हैं अमाउंट, तो लिख दो भाई प्रिंसिपल है हज़ार रुपये, अमाउंट है बारह सौ दस रुपये।
ये कटेगा जितना काट दो पहले, ये कर ही लेने का, कटेगा काट दो। अब देखो टाइम कितना है, दो। तो आप एक बात बताओ, अब तक क्या हो रहा था, जितना टाइम उतनी पावर हो रही थी। तो यहाँ पे जो भी होगा, यहाँ जो भी वैल्यू आएगा उसका दो बार पावर करने पे ये आया होगा। आप समझ रहे हो? देखो टाइम अब तक जो हम रेट निकालते थे तो रेट को दो साल में दो पावर करते, तीन साल में तीन बार मल्टीप्लाई करते थे। तो इसका मतलब इस संख्या को किसी न किसी संख्या को दो बार मल्टीप्लाई किया होगा तभी आया होगा, क्योंकि टाइम दो है। तो आपको यहाँ करना है रूट। समझ में आ गया? तो आप इसको नहीं कुछ याद रहे तो इसको याद ही कर लो भैया कि रेट मतलब रूट, रेट मतलब रूट, समझे? रेट मतलब रूट, ये पॉइंट ध्यान रखो। टाइम मतलब power, time means power, rate मतलब रूट। जब आपको रेट निकालना है, दो साल दिया है स्क्वायर रूट निकालोगे, तीन साल दिया है क्यूब रूट निकालोगे, चार साल दिया होगा दो बार स्क्वायर रूट निकालोगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं आता है। तो क्या ध्यान रखना है, रेट मतलब रूट। जब रेट निकालना होगा तो रूट करोगे, जितने टाइम है उससे रूट करोगे, और जब टाइम निकालना होता है तो पावर करोगे, इसका कितना पावर होगा, ये दो पॉइंट ध्यान रख लेना बस। अब ये इसके अलावा कुछ नहीं है पूरे Compound Interest में, सारा सवाल इसी पे बनेगा, एक दो इंस्टॉलमेंट वाला क्वेश्चन होगा जो मैं बताऊंगा आगे, टेंशन मत लो, सभी तरह के क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो I hope everything gonna be all right. मैंने आपको सभी टाइप जो है चार चीज़ें निकालना सिखा दिया, principal, amount, rate, time. Principal, amount, rate, time, सारे चीज़ें निकालना सिखा दिया, कैसे ट्रिक से निकालोगे बिना कोई फॉर्मूला लगाए। तो अब हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे, अब डायरेक्टली क्वेश्चंस पे आते हैं। चलो तो सब लोग तैयार हो जाओ। What would be the compound interest obtained on a sum of Rs 2700 at the rate of 33.33% per annum after 3 years? Question बोल रहा है कि what would be the compound interest obtained, मतलब Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज क्या आएगा, कितने पे, सत्ताईस सौ रुपये पे, यानी कि प्रिंसिपल सत्ताईस सौ रुपये दे रखा है, इस पे तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत पर एनम प्रतिवर्ष के हिसाब से ब्याज रेट है ये, तो तीन साल में कितना Compound Interest आएगा, ये क्वेश्चन है। ठीक है, कैसे करोगे समझाता हूँ। देखो कुछ नहीं करना है आपको, खाली मैंने क्या बोला, रेट पे ध्यान देना भाई। रेट तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट आप में से सबको पता होगा कि तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट का मतलब क्या होता है, मतलब होता है एक बट्टे तीन। ये मैंने परसेंटेज में भी पढ़ाया था। तो अब आपको हर बार ऐसा नहीं लिखना, अब आपको खाली बस लर्न कर लेना है एक बार कि तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट क्या होता है, एक बट्टे तीन। ये परसेंटेज में बहुत डिटेल में पढ़ाया हूँ। तो एक बट्टे तीन का मतलब है, देखो एक बट्टे तीन का मतलब ये है प्रिंसिपल और ये है ब्याज। तो तीन रुपये ब्याज जुड़ने के बाद चार रुपये हो जाएगा। तीन रुपये कितना रुपये होगा? चार रुपये हो जाएगा। बस इतना ही ध्यान रखना। आप ये देखो ना तो समझ लो एक बट्टे तीन मतलब तीन की समान चार का होगा भाई इन Compound Interest में, तो तीन का समान कितने का हो जाएगा? चार रुपये का हो जाएगा। अब कितना साल है बताओ? तीन साल। तो मैंने क्या बोला था, जितना साल उतना पावर लगाओगे, लगाओगे पावर, तो ये कितना हो जाएगा? तीन का क्यूब होगा सत्ताईस और चार का क्यूब होगा चौंसठ। तो Compound Interest मैंने क्या कहा था, ये होता है प्रिंसिपल, ये होता है अमाउंट, और इनके बीच का गैप होता है Compound Interest. तो चौंसठ में से सत्ताईस घटाओगे वो जाएगा सैंतीस, थर्टी सेवन। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो ये प्रिंसिपल है सत्ताईस रुपये, लेकिन इस सवाल में तो प्रिंसिपल सत्ताईस सौ रुपये दे रखा है, तो ये सत्ताईस सौ की वैल्यू यहाँ सत्ताईस रुपये की वैल्यू सत्ताईस सौ है, मतलब इसको सौ से गुना करना पड़ रहा है, या इसको इससे डिवाइड करो तो भी सौ आएगा। तो ये सौ गुना है तो इसका मतलब ये भी सौ गुना होगा, इसका मतलब तीन हज़ार सात सौ रुपये हो जाएगा इसका आंसर। तो कितना सी आई आएगा? तीन हज़ार सात सौ, यानी कि B is the right answer of this question, यानी कि B is the right answer of this question. हाँ, अंकित का भी थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड आ गया था और सनी का भी थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड आ गया था। बस हमें इतना ही करना है, और जितना ज़्यादा ये चीज़ें आप क्लियर करते जाओगे दिमाग ब्रेन में ही कर लोगे भाई। Thirty three point three three percent मतलब एक बट्टे तीन मतलब तीन का चार होना है, तो तीन का क्यूब इतना, चार का क्यूब इतना, बीच में थर्टी सेवन का गैप है, तो सत्ताईस है, ये सत्ताईस सौ है। तो ब्रेन में लगा सकते हैं, विद इन कुछ सेकेंड में इसका आंसर आ जाएगा, बिना पेन के भी कई बार आंसर निकल आएगा इसका। बट आपको फ्रैक्शंस पता होने चाहिए। मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैंने जीडी के बैच में भी परसेंटेज पढ़ाया था तो फ्रैक्शन बताए थे मैंने, और भी जनरल कई वीडियो बना रखे हैं मैथ्स के इस चैनल पे जिसमें फ्रैक्शन पढ़ाए थे, तो एक बार फ्रैक्शन देख लेना अगर किसी को फ्रैक्शन नहीं पता सारे तो। हालांकि मुझे लग रहा पता ही होगा, जो ऑनलाइन पढ़ रहे हो उसको इतना तो आइडिया होगा, तो उस तरह से कर लेना। चलो अगला क्वेश्चन बताओ, इसका आंसर बताओ जल्दी से लो, फोर्टी सेकेंड का टाइम लो और आंसर बताओ। चलो जल्दी कमेंट करने की कोशिश करो आप लोग, थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करना शुरू करता हूँ, आप लोग कमेंट करो, मैं आंसर पूरा नहीं बताऊंगा अभी, स्टार्ट ही कर रहा हूँ, तब तक आप करो। Find compound interest on R S eighteen hundred for two years where rate for the first year is thirty three point three three percent and for the second year is sixty six point six six percent. मतलब बोल रहा है find compound interest on R S eighteen hundred, मतलब अठारह सौ रुपये पे दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, जहां पहले साल का ब्याज दर है तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट और दूसरे साल का छियासठ दशमलव छः छः परसेंट है। तो क्वेश्चन बोल रहा है चक्रवृद्धि ब्याज हमें निकालना है। देखो अब आपको ये तो पता है ना, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे तीन, तो एक बट्टे तीन मतलब तीन रुपये का जो भी कोई सामान है वो चार का हो जाएगा, तीन का सामान चार का हो जाएगा। चलो ये थोड़ा छोटा हो रहा है, मैं बड़ा कर दे रहा हूँ आपको।
ठीक है, तो तीन रुपये का जो सामान है वो चार रुपये का हो जाएगा। दूसरे साल है, देखो इसका डबल दिख रहा है आपको छियासठ दशमलव छः छः, तो भाई एक बट्टे तीन का डबल हो जाएगा दो बट्टे तीन। तो इसका मतलब ये तीन रुपये का जो सामान होगा, तीन में ये दो जुड़ेगा ब्याज, ये इन प्रिंसिपल है ये ब्याज है, तो ये पाँच रुपये का सामान हो जाएगा। अब देखो तीन गुने तीन नौ रुपये का सामान है, प्रिंसिपल नौ रुपये अगर होता है तो अमाउंट हो जाएगा पाँच चौके बीस रुपये या बीस यूनिट समझ लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो नौ की वैल्यू नौ बीस हो जाता है अमाउंट। यहाँ पे यहाँ पूछा है फिर से सी आई Compound Interest, मैंने बताया इनके बीच के डिफरेंस अंतर को ही Compound Interest कहते हैं। तो बीस में से नौ गया तो ग्यारह यूनिट या ग्यारह रुपये की वैल्यू हो रहा है Compound Interest की। अब ये है प्रिंसिपल, ये है अमाउंट। इस सवाल में प्रिंसिपल अमाउंट में से क्या दिया है, इस सवाल में प्रिंसिपल दिया है अठारह सौ रुपये पे। कितने रुपए पे? अठारह सौ रुपये पे। स्टार्ट में हिंदी मीडियम वाले हिंदी में समझो कि स्टार्ट में पैसा दिया रहता है, प्रिंसिपल हमेशा मोस्ट प्रोबेबली शुरू में पैसा रहेगा दो हज़ार पे, तीन हज़ार पे, दस हज़ार पे, समझ जाओगे प्रिंसिपल है। हालांकि लैंग्वेज से भी समझ में आ जाता है। तो अठारह सौ रुपये प्रिंसिपल है और यहाँ तो नौ है, तो भाई इस नौ की वैल्यू दे रखा है अठारह सौ के बराबर, तो एक यूनिट की वैल्यू, बट इसको नौ से डिवाइड करो या आप ऐसे देखोगे नौ दूना अठारह, यानी कि इसको दो सौ से गुना करेंगे तो अठारह सौ हो जाएगा। नौ को किससे गुना करोगे? दो सौ से, या तो ये करो, नहीं तो अठारह सौ को नौ से डिवाइड करो तो भी दो सौ आएगा। तो एक यूनिट की वैल्यू दो सौ आ रही है, तो भाई यहाँ तो चक्रवृद्धि ब्याज ग्यारह हो रहा है, तो ग्यारह गुने दो सौ हो जाएगा, मतलब दो हज़ार दो सौ, बाईस सौ रुपये इसका हो जाएगा सी आई। तो इसका आंसर क्या होगा? A. A is the right answer of this question, A is the right answer of this question. लेते हैं, चलिए अब बताइए, अब बताइए जल्दी से, जल्दी से 40 सेकेंड के अंदर टाइम में बताइए मुझे आंसर। अगर आप दे रहे तो वेरी गुड, नहीं तो फिर मैं बताऊं। किस बुक के क्वेश्चन है सर? बेटा ये किसी बुक के क्वेश्चन है, ये मैंने अपने मन से बना के दिए। हाँ, ये सब किसी बुक के क्वेश्चन है, मैंने अपने मन से बना के दिए। बुक में भी ऐसा ही क्वेश्चन होगा, आप घबराओ मत, मैं पूरा लेसन पढ़ा रहा हूँ, उसके बाद आप कर लेना, ठीक है। अब बन जाएगा। मैं एक्सेप्शनल में सौ में से एक क्वेश्चन अगर इधर उधर आए तो अलग बात है, बाकी आप पार्टनरशिप पे भी जितने क्वेश्चन अपने किए हैं ना, उसके बाद आप बुक में से उठा के बनाओ पार्टनरशिप, सौ में से निन्यानवे दशमलव नौ नौ अब बन जाएगा। एक आध रेयर केस में कहीं इशू रहेगा तो सौ परसेंट तो दुनिया में कहीं कुछ नहीं होता है, जो डाउट होगा मुझसे पूछ लेना, बन जाएगा मेरे हिसाब से। इसके क्वेश्चन अभी पूरा करा लेने दो, सब बन जाएगा, आप लोग बिल्कुल घबराओ नहीं कोई भी। इक्यावन सौ बीस अंकित आनंद के क्वेश्चन के आंसर आ गए, क्या बात है, वेरी गुड बेटा। देखो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए चौदह पूर्णांक दो बट्टे सात या फोर्टीन इंटीजर्स टू बाई सेवन या चौदह सही दो बट्टे सात, तो चौदह सत्तर अंठानवे दो सौ बट्टे सात मतलब एक बट्टे सात इसका, देखो ये लर्न कर लो, मैंने पहले बता दिया है। तो इसका मतलब होता है एक बट्टे सात, और एक बटे सात मतलब ये प्रिंसिपल ये इंटरेस्ट, तो सात रुपये का अगर कोई सामान है तो वो आठ रुपये का हो जाएगा। ये होगा प्रिंसिपल, ये अमाउंट। फिर साल कितना है, देखो क्या बोल रहा है, what would be the amounts on three four three zero, ठीक है, what would be the what would be the amounts on three four three at fourteen integers after three year. तो देखो तीन साल के बाद में कितना हो जाएगा, यही सवाल पूछा है यहाँ पे, और कोई नहीं है कि भाई चौंतीस सौ तीस रुपये की राशि तीन साल के बाद इतना प्रतिशत के दर से कितना हो जाएगा, मतलब कि अमाउंट की बात कर रहे हैं, व्हाट वुड बी अमाउंट्स। तो अमाउंट निकालना है हमें, ये प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है। अब रेट के हिसाब से ये तीन साल दे रखा है ना, तो इसका मतलब क्या होता है, तीन साल का मतलब क्या होगा, इसका पावर तीन बार करोगे तो सात का पावर तीन बार करोगे कितना होगा, थ्री फोर थ्री आ जाएगा, और आठ का पावर करोगे तो कितना होगा, पाँच सौ बारह हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब पूछा क्या है, अमाउंट पूछा है, तो ये देखो इसमें क्या दे रखा है, ये है प्रिंसिपल चौंतीस सौ तीस रुपये। देखो यहाँ प्रिंसिपल कितना है, ये यहाँ अमाउंट कितना है, ये भाई ये प्रिंसिपल चौंतीस सौ तीस रुपये है, तो यहाँ तो प्रिंसिपल दिया है चौंतीस तीस, सॉरी थ्री फोर थ्री है, और यहाँ चौंतीस तीस, मतलब आप इसको देखोगे ना, या तो इससे इसको डिवाइड कर लो, नहीं तो देख के पता चलेगा इससे दस गुना है। तीन सौ तैंतालीस को दस से गुना करोगे तो चौंतीस तीस आ जाएगा। तो अगर ये दस गुना है तो इसका मतलब ये भी क्या होगा, दस गुना होगा। तो यानी कि इसका आंसर क्या होगा, इक्यावन सौ बीस रुपये इसका आंसर आ जाएगा। इक्यावन सौ बीस रुपये इसका आंसर आ जाएगा। ये सब सवाल हार्ड सवाल है क्योंकि ऐसे परसेंटेज जनरल क्वेश्चन में नहीं देते हैं। जनरल क्वेश्चन में तो देगा दस परसेंट, पाँच परसेंट, बीस परसेंट, वो तो और जल्दी आ जाएगा। पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट तो और भी जल्दी आ जाएगा, ठीक है। हाँ, कई कुछ क्वेश्चन ऐसा है जिसमें इस, इसको लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ती, ऐसा मन से समझ जाओगे एक साल में इतने इतने तो कर पाओगे, वो तो एक अलग लेवल की चीज़ है। तो यहाँ फिलहाल इसको समझ लेना। तो आई होप इसका आंसर क्या आ गया, इक्यावन सौ बीस, यानी कि C is the right answer of this question, C is the right answer of this question. I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गया है। हम लोग अगले क्वेश्चन पे अब आते हैं, फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाँ, सी बिल्कुल सही है आनंद आपका आंसर। चलिए ये क्वेश्चन देखिए और सॉल्व करके बताइए। 40 सेकेंड का टाइम लेना, ज़्यादा टाइम नहीं, 40 सेकेंड में वेट करूंगा आप लोगों के लिए, उसमें आंसर आ गए ठीक है, नहीं तो फिर मैं सॉल्व कराऊंगा। 40 सेकेंड वेट करूंगा आप लोगों के लिए, अगर आंसर दे पाएंगे तो जल्दी दीजिए। 40 सेकेंड का टाइम है। देखो पहले समझो, बोल रहा है what sum would amounts to, यानी कि यहाँ पे प्रिंसिपल मिसिंग है। यहाँ पे क्या मिसिंग है, प्रिंसिपल। व्हाट सम, वो रकम कितना होगा, व्हाट सम मतलब रकम, शुरुआत में मिसिंग है पैसा, शुरू में पैसा दिया रहता है तो प्रिंसिपल होता है।
बोल रहा है six eight six double zero दे रहा है, मतलब कि वो पैसा जो है ना वो कौन सा पैसा है जो तीन साल में अड़सठ हजार छः सौ रुपये सोलह पूर्णांक दो बट्टे तीन प्रतिशत के ब्याज दर से हो जाएगा। ठीक है, वह रकम कितना होगा जो तीन वर्ष में सोलह पूर्णांक दो बट्टे तीन परसेंट के हिसाब से छः हजार सॉरी अड़सठ हजार छः सौ रुपये हो जाएगा। यहाँ पे यही दिया है, तो आपको बस कुछ नहीं करना भाई, इसका मतलब पता चलना चाहिए। सोलह तीन अड़तालीस दो पचास बट्टे तीन है, मतलब एक बट्टे छः हो रहा है इसका वैल्यू। मैंने बता दिया था, अब ये नहीं आ रहा होगा आपको तो ये इसको ठीक करो। इसका मतलब होता है एक बट्टे छः, मतलब छः रुपये अगर मूलधन है तो मिश्रधन हो जाएगा सात रुपये, यानी कि प्रिंसिपल यदि सिक्स रुपीज़ है तो अमाउंट हो जाएगा सेवन रुपीज़। फिर टाइम कितना दे रखा है, देखो तीन साल, तो इसका क्या करोगे पावर थ्री, टाइम तीन साल है इसका पावर थ्री करोगे भाई, तो छः का पावर थ्री करोगे कितना होगा, छः गुने छः छत्तीस, यानी कि ये होगा दो सौ सोलह, और ये कितना होगा थ्री फोर थ्री। इसके लिए एक और बात है, इसके लिए आप लोग है ना देखो दो से लेके थर्टी तक का स्क्वायर भी लर्न कर लीजिए, ये बहुत ही ज़रूरी है, और टू से थर्टी तक का क्यूब भी लर्न कर लीजिए आप लोग, स्क्वायर और क्यूब, वर्ग और घन दोनों यूज कर लीजिए, स्क्वायर और क्यूब। तो ये हो गया दो सौ सोलह और ये तीन सौ तैंतालीस, ये है प्रिंसिपल, ये है अमाउंट। तो इस सवाल में तो प्रिंसिपल निकालना है हमें, यानी कि अमाउंट दे रखा है अड़सठ हजार छः सौ, यहाँ तो अमाउंट इतना है, इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, इसकी वैल्यू दे रखी है six eight six double zero. आप गौर से देखोगे, देखो तीन सौ तैंतालीस का डबल होता है छः सौ छियासी, इसका जस्ट डबल होता है छः सौ छियासी, तो इससे इसको अगर आप काटोगे तो कितना हो जाएगा दो और ये दो जीरो, मतलब ये दो सौ गुना है। ठीक है, तो ये भी दो सौ गुना होगा फाइनल आंसर का, तो इसका डबल करोगे तो क्या होगा, दो सौ सोलह का डबल होगा चार सौ बत्तीस और दो जीरो आ जाएगा, मतलब चार हज़ार तीन, मतलब फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड इसका आंसर होगा, फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड, यानी कि A is the right answer of this question, A is the right answer of this question. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए अब ये बनाइए, ये बनाइए, जल्दी से बताइए, फोर्टी फाइव सेकेंड का टाइम लीजिए, फोर्टी फाइव सेकेंड का टाइम लीजिए और आंसर दीजिए जल्दी से। I am waiting for your answer guys, जल्दी बताइए आंसर क्या होगा। बोल रहा है the compound interest on R S seven two nine zero, ठीक है, मतलब बहत्तर सौ नब्बे रुपये पे बोल रहा है Compound Interest ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत प्रति वर्ष के हिसाब से सत्ताईस सौ दस रुपये होता है। मतलब मूलधन है बहत्तर सौ नब्बे रुपये, ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत के हिसाब से प्रति वर्ष के हिसाब से कितना ब्याज होता है, सत्ताईस सौ दस रुपये का ब्याज होता है। तो पूछ रहा है कि कितने समय में ये हो जाएगा, मतलब यही है कि सत्ताईस सौ नब्बे रुपये ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत के दर से अगर उसके ऊपर चक्रवृद्धि ब्याज है आपका आता है सत्ताईस सौ दस रुपये, तो इसको कितनी अवधि लगेगी, यानी कि समय निकालना है यहाँ पे टाइम। और मैंने आप लोगों को सिखाया था ना टाइम मतलब क्या होता है, टाइम का मतलब क्या सिखाया था आप लोगों को, टाइम का मतलब आप लोगों को क्या सिखाया था मैंने, टाइम का मतलब अभी स्टार्ट में क्या बताया था बताओ, सी आंसर आ रहा है। हाँ, टाइम का मतलब क्या बोला था, पावर। देखो मूलधन कितना है यहाँ पे, सात हजार दो सौ नब्बे रुपये है, और देखो मूलधन ये है और ब्याज दे रखा है यहाँ पे सत्ताईस सौ दस रुपये। भाई मैंने आपको इतना तो बताया था कि अमाउंट बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो यहाँ अपना दिमाग लगाना है थोड़ा सा कि प्रिंसिपल तो सात हज़ार दो सौ नब्बे दे रखा है, और देखो प्रिंसिपल दे रखा है सात हज़ार दो सौ नब्बे और इंटरेस्ट दे रहा है दे रहा है सत्ताईस सौ दस, तो इन दोनों को जोड़ोगे तो हो जाएगा दस हज़ार रुपये। और ये दस हज़ार क्या हो रहा है भाई, ये हो रहा है अमाउंट। तो इसका मतलब ये दस हज़ार क्या हो जाएगा, ये अमाउंट हो गया। यहाँ प्रिंसिपल से अमाउंट लिखते हैं हम लोग इस मेथड में। अब देखो भाई जीरो जीरो काट देंगे हम, जीरो जीरो कट गया हमारा, सात सौ उनतीस से एक हज़ार हो गया यहाँ पे, प्रिंसिपल अमाउंट हो गया यहाँ पे। अब देखो हमारे इस सवाल में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया भाई, ग्यारह दशमलव एक एक परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे नौ। जिन्होंने भी फ्रैक्शन नहीं पढ़ी है, नहीं याद है, वो आपकी गलती है बेटा, आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ग्यारह दशमलव एक एक परसेंट क्या क्या मतलब होता है, होता है एक बट्टे नौ, मतलब कि नौ रुपये जो है वो दस रुपये हो जाएगा। तो मैंने बोला था टाइम मतलब होता है पावर देखना, टाइम मतलब क्या होता है, पावर। तो यहाँ पे बताओ नौ का कितना पावर करेंगे तो सात सौ उनतीस हो जाएगा, तो ऑब्वियसली तीन करेंगे क्यूब, या दस का कितना पावर करोगे, क्यूब करोगे तो एक हज़ार हो जाएगा। तो बस ये जो पावर आता है ना यही होता है हमारा, मतलब आंसर क्या आएगा, थ्री ईयर्स। इतना ही करना है आपको बस हर सवाल में, थ्री ईयर्स इसका आंसर आ जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा, C. C is the right answer of this question. तो आई होप कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, इतनी चीजें अच्छे से समझ गए होंगे आप लोग। हाँ, वन बाई नाइन होता है, पावर होता है, बिल्कुल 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 सही है सनी बेटा। चलो तो अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। आई होप कि ये क्वेश्चन अच्छे से समझ गए होंगे आप लोग। देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है, इसे ले लीजिए टाइम फिर से, फोर्टी सेकेंड का टाइम लीजिए और सॉल्व करके दीजिए। फोर्टी सेकेंड लीजिए और आप में से जो सॉल्व कर सकते हैं कमेंट करके बताइए जल्दी से।
सी आंसर आ रहा है, सी आ रहा है या ई आ रहा है अंकित? सी या ई क्या है, दिख नहीं रहा सही से। ई मतलब नॉन ऑफ this, E answer आ रहा है सनी का, नॉन ऑफ this. ठीक है, चलो देख लेते हैं, समझ लेते हैं। बाकी जो भी कोई बच्चे दे सकते हैं अपना आंसर जरूर कमेंट कर दीजिए। ठीक, देखो क्वेश्चन बोल रहा है Ram takes a loan 3430 and pays back 5120। देखो मैंने शुरू में बोला अगर कोई पैसा लेता है या देता है तो वो क्या होता है, प्रिंसिपल होता है। तो इसका मतलब ये प्रिंसिपल है 3430 रुपये, और पेड बैक लेना लोन प्रिंसिपल होता है, और इंटरेस्ट के साथ वापस पेमेंट कर दोगे उसको कहते हैं अमाउंट, क्योंकि अमाउंट में क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो ये हमारा अमाउंट है यहाँ पे। तो भाई प्रिंसिपल है 3430 रुपये और अमाउंट है 5120 रुपये। क्लियर है यहाँ तक? अब यहाँ तक क्लियर हो गया है। अब हमें समझना है और कितने साल में हो रहा है ये, 3 साल में। क्या question, Ram takes a loan R S 3430 and pays back 5120 after 3 year. Ram 3430 रुपये का लोन लेता है और 3 साल बाद 5120 रुपये वापस करता है। तो लोन लेता है मतलब प्रिंसिपल, वापस करता है मतलब अमाउंट। टाइम दे रखा है 3 साल। पूछा क्या है, the compound interest rate per annum, मतलब हमें रेट निकालना है। मैंने आपको पहले सिखाया है कि रेट मतलब होता है रूट, रेट मतलब क्या होता है, रूट। और ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है, पहले इसको काट दो भाई, कट गया, जितना कटेगा काट दो। उसके बाद 3 साल है ना, तो मैंने क्या बोला था, 3 साल है तो क्यूब रूट निकालोगे, 2 साल होता तो स्क्वायर रूट निकालते, 4 साल होता तो 2 बार स्क्वायर रूट। तो ये कितना हो जाएगा भाई, ये 7 का और ये है 8 का। तो ये वाला होता है प्रिंसिपल, ये वाला होता है अमाउंट। यहाँ थोड़ा दिमाग ऐसे अपना लगा लेना है। 7 रुपये प्रिंसिपल दे रखा है और 7, और यहाँ Compound Interest कितना हुआ, 1 रुपये। इसका मतलब हम लोग ऐसे ही लिखते हैं ना, प्रिंसिपल यहाँ इंटरेस्ट, तो ये क्या हो गया 1/7। अब जिसे 1/7 का वैल्यू पता होगा वो जल्दी कमेंट करके बताओ। तो आप एक तो पहले ऐसे अपने आप समझ जाओगे कि 1/7 का मतलब क्या होता है, ठीक है। 1/7 का मतलब क्या होता है ये अपने आप समझ जाओगे आप लोग, अगर आपने फ्रैक्शन थोड़ा भी पढ़ा होगा तो। अगर नहीं इग्नोर कर दी होगी पूरे तरह से तब तो पता नहीं। तो सात, एक बट्टे सात का कितना होगा बेटा, कमेंट करके बताओ जल्दी। 1/7 का कितना फ्रैक्शन वैल्यू होता है?
हाँ, चौदह पूर्णांक दो बट्टे सात परसेंट होता है। या तो आपको ये पता होगा, अगर मान लो वो भी नहीं पता है तो आप ऐसा करोगे, एक बट्टे सात आ गया तो एक बट्टे सात गुने सौ, यानी कि सौ बट्टे सात, और इसको जब आप करोगे मिक्स में तो क्या होगा, चौदह सत्ते अंठानवे और दो, तो चौदह पूर्णांक दो बट्टे सात परसेंट हो जाएगा ये। बाकी इसका मतलब ही एक बट्टा सात का मतलब होता है चौदह पूर्णांक दो बट्टे सात प्रतिशत या चौदह सही दो बट्टे सात परसेंट। तो आपको ये देख के ही समझ जाना है, इतना बनाने की कोई मतलब नहीं, क्योंकि ये तो पहले बता दिया जाता आप लोगों को, तो वो ये यहाँ पे तो है नहीं। तो इसका मतलब क्या आंसर आ रहा है, नॉन ऑफ दिस। तो इसका बिल्कुल सही आंसर है नॉन ऑफ दिस। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक बार सभी लोग समझ में आ गया है इतनी चीज़ें तो यस सर करके कमेंट कर दो भाई। एक बार सब लोग यस सर करके कमेंट कर दो, इतनी चीज़ें समझ में आ गया तो मैं नए टाइप के क्वेश्चन लेके आऊँ। एक बार सभी लोग बेटा, सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, सभी लोग एक बार यस सर करके कमेंट कर दीजिए एक बार। अब देखो यहाँ पे हाफ ईयरली वाली बात आ गई है, हाफ ईयरली क्वेश्चन पूछ लिया है तो मैं थोड़ा बेसिक बता दे रहा हूँ, इसको थोड़ा समझ लो फिर आगे क्वेश्चन करना। जब क्वेश्चन आपको देगा, देखो अगर क्वेश्चन में कभी दे दे कि हाफ ईयरली तो बदलेगा क्या, ये खाली समझा दे रहा हूँ। रेट कर देना आधा, टाइम कर देना डबल। समझ में आ गया? टाइम क्या करोगे, दो से गुना, रेट को दो से डिवाइड करोगे, बस इतना ही करना। जब क्वेश्चन हाफ ईयरली आए तो और कुछ नहीं बदलता, रेट आधा हो जाता है, क्योंकि हाफ ईयरली मतलब दो बार रेट लग जाए, मतलब ये हो जा रहा है, तो रेट आधा टाइम डबल, इतना दिमाग लगा लेने का और कुछ टेंशन नहीं। और अगर कभी क्वेश्चन दे दे क्वार्टरली, ऐसा भी दे देता है, ठीक है, क्वार्टरली क्वेश्चन दे दे मतलब हर तीन महीने पे, क्वार्टरली का मतलब क्या होता है, हर तीन महीने पे दे दे, तो फिर क्या करोगे भाई, रेट होगा चार से डिवाइड और टाइम हो जाएगा चार से मल्टीप्लाई, ठीक है। अगर कभी दे दे कि हर चार महीने पे गिनते हैं, बस ये समझना, अगर बोल दे फोर मंथ पे इंटरेस्ट गिनते हैं तो भाई एक साल में चार महीने कितनी बार आएगा, तीन बार, तो उस टाइम कर देना रेट बाई थ्री और टाइम इंटू थ्री। बस ये देखना कि सवाल में क्या दे रखा है। तीन महीने पे इंटरेस्ट अगर काउंट करेंगे तो एक साल में, सॉरी चार महीने पे इंटरेस्ट काउंट करेंगे तो एक साल में कितनी बार आएगा, ये थ्री टाइम आएगा, तो टाइम नहीं, यहाँ टाइम इंटू थ्री होगा, सॉरी फोर नहीं थ्री होगा, ये ध्यान रखना। और हाफ ईयरली मतलब एक साल हाफ ईयरली एक साल में कितनी बार आएगा, दो बार, तो दो से डिवाइड दो से मल्टीप्लाई। क्वार्टरली चार बार तो चार से डिवाइड चार से मल्टीप्लाई, तीन मतलब चार चार महीने पे तीन बार, तो ऐसा कर लोगे। बस ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि मैं इसे हटा दूंगा यहाँ से, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। एक सौ पच्चीस आर एस का आंसर। हम्म चलो देख लेते हैं इसका आंसर क्या आएगा। ये स्क्रीनशॉट ले लो, मैं ये रिमूव कर रहा हूँ अब।
हम्म, देखो क्वेश्चन बोल रहा है if interest be compounded half yearly, पहले समझ लेना रेट आधा टाइम डबल हो जाएगा, छः छः महीने पे गिनना है तो फाइंड द Compound Interest, निकालना तो Compound Interest ही है, ऑन आर एस बारह हज़ार पाँच सौ रुपये, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पे मतलब ये मूलधन है, Compound Interest निकालना है, रेट दिया है चालीस प्रतिशत, टाइम दिया है एक पूर्णांक एक बट्टे दो ईयर। ठीक, तो मैंने क्या बोला, सबसे पहले क्या करोगे भाई, रेट को करोगे आधा, तो रेट कितना देखो चालीस परसेंट का आधा कितना हो जाएगा, फोर्टी बाई टू, तो हमारा रेट हो गया, फाइनल रेट ये होगा बीस परसेंट, और टाइम करो डबल, टाइम कितना है देखो दो और एक तीन बट्टे दो गुने दो करोगे दो दो कट जाएगा, टाइम टाइम हो जाएगा थ्री इयर्स। यहाँ तक क्लियर। टाइम कितना हो गया थ्री इयर्स। ऐसे भी इसका मतलब क्या होता है, डेढ़ होता है, डेढ़ गुने दो तो तीन ही होता है ना, तो तीन साल टाइम, रेट बीस परसेंट, तो बीस परसेंट को क्या कहते हैं, एक बट्टे पाँच कहते हैं, मतलब पाँच रुपये अगर है मूलधन तो मिश्र धन यानी कि अमाउंट हो जाएगा छः रुपये, मतलब प्रिंसिपल फाइव रुपीज है तो अमाउंट हो जाएगा सिक्स रुपीज। क्लियर है यहाँ तक। अब टाइम कितना है थ्री ईयर, तो इसका पावर क्या करेंगे थ्री, थ्री, इसका पावर कितना होगा एक सौ पच्चीस, इसका पावर कितना होगा दो सौ सोलह। निकालना कितना है भाई, निकालना कितना है, निकालना है Compound Interest, तो इसके बीच में कितने का डिफरेंस है, दो सौ सोलह में से एक सौ पच्चीस घटाओगे इक्यानवे का डिफरेंस आएगा, नाइन्टी वन का। अब देखो समझो बात को, देखो यहाँ मूलधन जो है इसको कहते हैं प्रिंसिपल, इसको कहते हैं अमाउंट। तो यहाँ मूलधन एक सौ पच्चीस यूनिट है या रुपए है, लेकिन यहाँ तो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये दे रखा है। कितना दे रखा है, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये, मतलब ये एक सौ पच्चीस से कितना गुना है, सौ गुना। या इस एक सौ पच्चीस को इसको नीचे डाल के डिवाइड करोगे कितना आएगा, सौ आएगा। तो जब ये सौ गुना है तो इसका मतलब यहाँ पे इंटरेस्ट भी सौ गुना होगा, तो ये होगा इक्यानवे हज़ार, सॉरी हाँ इक्यानवे सौ आ जाएगा, नौ हज़ार एक सौ। तो यही इसका राइट आंसर है, और इसका राइट आंसर होगा नोन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या होगा, इनमें से कोई नहीं। ये बनाइए, बताइए क्या होगा आंसर इसका। देखिए क्वेश्चन बोल रहा है find compound interest on R S sixteen thousand at twenty percent for nine month. ठीक है, बोल रहा है Compound Interest फाइंड करना है, सोलह हजार रुपये मूलधन दे रखा है बीस परसेंट के ब्याज दर से नौ महीनों के लिए, लेकिन यहाँ दिया है कंपाउंडेड क्वार्टरली। क्वार्टरली मतलब तीन महीने पे, क्वार्टरली मतलब हर तीन महीने पे, मतलब एक चौथाई हो जाएगा एक साल का। तो मैंने अभी सिखाया था, ऐसा हुआ तो क्या करोगे, रेट बाई फोर, भाई रेट है बीस परसेंट बाई फोर करोगे तो रेट पाँच percent, time into four, time है नौ महीने गुने चार, छत्तीस महीने बारह से डिवाइड करो, कितना हो गया तीन साल। कितना आ गया तीन साल। अब बताओ रेट पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट का मतलब क्या होता है एक बट्टे बीस, मतलब कि बीस रुपए का सामान इक्कीस में बिकेगा भाई। तो तीन साल मतलब इसका पावर थ्री कर देंगे हम, तो बीस का पावर हो जाएगा आठ हज़ार, इक्कीस का पावर हो जाएगा नाइन टू सिक्स वन, ठीक है। अब ये मूलधन, ये अमाउंट, पूछा क्या है, फाइंड Compound Interest. तो Compound Interest मतलब इसके बीच का गैप, तो नाइन हज़ार टू वन सिक्स में से आठ हज़ार घटाओगे तो होगा बारह सौ इकसठ यूनिट या रुपये। अब यहाँ पे ये तो प्रिंसिपल होता है आप जानते हो, ये अमाउंट होता है ये आप जानते हो, तो प्रिंसिपल अमाउंट ये है, लेकिन यहाँ पे प्रिंसिपल तो सोलह हज़ार रुपये दे रखा है भाई, यहाँ प्रिंसिपल आठ हज़ार है, लेकिन इसकी वैल्यू इस सवाल में तो सोलह हज़ार है, तो आठ हज़ार से ये कितना गुना, दो गुना, या इसको इस आठ हज़ार से डिवाइड करो तो दो आएगा, दो यूनिट, तो ये दो आएगा, तो इसका मतलब ये भी दो से गुना करेंगे हम इसे, तो बारह दूना चौबीस, इकसठ दूना कितना हो जाएगा एक सौ बाईस, ठीक है, तो पच्चीस बाईस हो जाएगा इसका आंसर, पच्चीस बाईस इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि D is the right answer of this question, यानी कि D is the right answer of this question. चलिए ये क्वेश्चन देखिए होगा या नहीं होगा, जल्दी बता दीजिएगा, होगा या नहीं होगा तो फिर मैं सॉल्व करा दूं। इस तरह के क्वेश्चन प्रॉफिट परसेंटेज में भी दे देते हैं, लेकिन एक्चुअली ये सीआई का ही क्वेश्चन है, इसको सीआई के कॉन्सेप्ट पे बनाना है, गांव की जनसंख्या वाला सवाल। जल्दी बताइए आंसर आप लोग, जल्दी आंसर बताइए, जल्दी कर दूं। चलो वेरी गुड। देखो क्वेश्चन बोल रहा है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बार बार रिपीट होता है एग्जाम में ये जनसंख्या वाला, अभी आगे और आएगा जनसंख्या वाला, पहले समझो बात को। बोल रहा है the present population of a village is nine two six one. भाई एक गांव की वर्तमान में जनसंख्या नौ हज़ार दो सौ इकसठ है।
If annual birth rate is साढ़े आठ परसेंट दे रखा है, एट पॉइंट फाइव परसेंट या eight integers one by two percent या आठ सही एक बटे दो प्रतिशत, and the annual death rate is three point five percent. तो बर्थ रेट इतना, डेथ रेट इतना। फिर पूछ रहा है <coughs> then calculate <coughs> sorry then calculate population three years ago. तो आपसे पूछेगा कि कैलकुलेट करने को बोलेगा कि बताइए गांव की जनसंख्या तीन साल पहले क्या था, बराबर। तो आपको हमेशा क्या करना है ऐसे कॉन्सेप्ट, पहले ये बात समझो। देखो बहुत सारे बच्चे यहीं कंफ्यूज होते हैं कि गांव की जो बर्थ रेट है वो साढ़े आठ परसेंट है, डेथ रेट है साढ़े तीन परसेंट। तो भाई अगर साढ़े आठ परसेंट बच्चे पैदा होते हैं उसमें डेथ हो जाता है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का, तो इसका मतलब रियल में तो फाइव परसेंट ही बढ़ रहे हैं ना, क्योंकि साढ़े आठ परसेंट अगर ग्रो हो रहा है बर्थ तो साढ़े तीन तो डेथ भी हो रहा है ना, तो रियल में तो फाइव परसेंट बढ़ रहा है, तो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइव परसेंट। अब क्या करना है, अब फाइव परसेंट की वैल्यू क्या होता है, एक बट्टे पच्चीस, मतलब पच्चीस रुपये की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यही दे रखा है ना यहाँ पे, साढ़े आठ परसेंट, साढ़े तीन परसेंट, पाँच परसेंट, नहीं ये बीस आ जाएगा। हाँ पाँच परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे बीस, तो बीस रुपये का अगर हो तो ये इक्कीस रुपये का हो जाएगा, ठीक है। बीस का सामान इक्कीस का हो जाएगा एक साल में। यहाँ बोल रहा है तीन साल, कितने टाइम दे रखा है, थ्री इयर्स दे रखा है। तो फिर यही रूल यही है, तीन इसका पावर हो जाएगा, जितने साल उतना पावर करते हैं हम। तो ये होगा आठ हज़ार, ये होगा नाइन टू सिक्स वन। आप समझो गांव वाले सवाल में जो प्रिंसिपल होता है ना, ये होता है बिफोर, पहले। अगर आपसे पूछे गांव की जनसंख्या पहले कितना है तो प्रिंसिपल निकालना। अगर आपको पूछ ले गांव की जनसंख्या बाद में कितना होगा, आफ्टर पूछे या बाद में पूछे भाई, बाद पहले, पहले का मतलब मूलधन, बाद का मतलब मिश्रधन, ठीक है। बिफोर मतलब प्रिंसिपल, आफ्टर मतलब अमाउंट, ये बात समझ लेना। हमारे रूल से तो ये प्रिंसिपल है और ये अमाउंट है, लेकिन बिफोर का मतलब यही होता है, आफ्टर का मतलब यही होता है। इसमें कुछ नया नहीं करना, इसी को करना है। अब बताओ, पूछ रहा है तीन साल पहले, थ्री ईयर अगो, तीन साल पहले मतलब मूलधन निकालना है हमें, तो इसका मतलब इसमें जो वैल्यू दे रखा होगा वो अमाउंट होगा, इसमें जो वैल्यू देगा वो अमाउंट, क्योंकि निकालना प्रिंसिपल है तो अमाउंट देगा ही, एक वैल्यू तो होगा ही। तो इसका मतलब ये जो नौ हज़ार दे रखा है यहाँ पे, नौ हज़ार दो सौ इकसठ हमारा अमाउंट है, और इस सवाल में भी तो नौ हज़ार दो सौ इकसठ आया है, इस सवाल में यहाँ पे भी नौ हज़ार दो सौ इकसठ और इसकी वैल्यू भी दे रखा है नौ हज़ार दो सौ इकसठ। इसका मतलब ये सेम हो गया, तो इसका मतलब ये भी सेम होगा। ये तीन साल पहले की बात हो रही है, ये तीन साल बाद की, तीन साल है ना, ये तीन साल पहले, ये तीन साल बाद। तो जब 9200 क्वेश्चन में जो है यहाँ आ गया है, इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा, 8000, यानी कि 8000 is the right answer of this question. बस यही याद रखना, पहले प्रिंसिपल बाद में अमाउंट निकालना है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, 8000। 8000 is the right answer of this question. I hope everything gonna be all right. अब ये क्वेश्चन देखो, इसको समझने से पहले एक बात समझ लो, इसमें एक टर्म दिया हुआ डिप्रेशिएशन, ठीक है। तो डिप्रेशिएशन या हाश बोलते हैं या घिसाई बोलते हैं अलग अलग जगह पे। डिप्रेशिएशन वर्ड का मतलब होता है अगर आप कोई मशीन, कोई टीवी, फ्रिज ऐसी चीज़ खरीदते हो जो दो चार दस साल में ख़राब होना तय है, ठीक है, तो ऐसी चीज़ों पर क्या होता है, पर ईयर हर साल उसकी कीमत घटाते हैं हम लोग। जैसे मान लो आपने दस हज़ार का टीवी खरीदा, तो हम लोग ऐसे मानते हैं कि अगर ये दस साल का लाइफ है तो दस साल बाद ये ख़राब होगा, मतलब इसकी वैल्यू होगी जीरो। तो मतलब हर साल एक एक हज़ार उसको कम करने का। आपको यहाँ इतनी टेक्निकल चीज़ें समझना है कि डिप्रेशिएशन कॉमर्शियल वर्ड है, जिसका मतलब होता है कि चीज़ों की जो वैल्यू प्राइस है वो कम होता जाएगा, घटेगा घटेगा, जितना परसेंट डिप्रेशिएशन मतलब वो घटता जाएगा, इस बार बढ़ेगा नहीं, ये बात याद रख लेना खाली, बस और कुछ नहीं है। क्वेश्चन समझो पहले, क्वेश्चन दे रहा है the value of TV that was purchased in January 1999, ठीक है, the value of TV that was purchased in January 999 depreciate at 12% per annum, ठीक है। The value of TV that purchased in January, यानी कि 1999 में एक टीवी खरीदी जो 12% पर एनम के हिसाब से उसकी कीमत घट रही है, ठीक है। फिर पूछ रहा है if this value in January 2001 is 4840, अब उसकी 2001 में 1999 में एक टीवी खरीदा, 12% हर साल के हिसाब से कीमत घटेगी, तो 2001 में अगर चार हज़ार फोर एट फोर जीरो उसकी कीमत है, तो पूछ रहा है what was purchased price, तो जब खरीदा होगा ना तब क्या होगा, जब खरीदा होगा तब इसकी कीमत कितनी होगी, ये सवाल में पूछ रहा है आपसे। तो देखो कुछ नहीं कर रहा, 12% का फ्रैक्शन बना दो, अगर इसका डायरेक्ट फ्रैक्शन नहीं हो रहा है तो काटो, 4 से काटेंगे तो 3, ये होगा 25, ये तीन बट्टे पच्चीस मतलब पच्चीस रुपये मूलधन, 3 रुपये हो गया ब्याज। तो 25 रुपये का जो सामान है वो इस बार तो क्या हो रहा है, इस बार डिप्रेशिएशन हो रहा है भाई, घट जाएगा, तो ये 22 रुपये का होगा। समझो क्या बोल रहा है, डिप्रेशिएट मतलब घटना, तो 25 रुपये का सामान 3 रुपये कम होके 22 में बिकेगा। कितनी साल हो रहे हैं, 1999 से 2001, 2 साल हो रहा है भाई, बाद की है ना, 1999 से 2001, तो दो ये हो रहा है। तो यहाँ देखो 2 साल, तो इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा 625, ये हो जाएगा 484। अब देखो अब इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, 1999 में ये खरीदा, मतलब ये हो गया मूलधन पहले और ये है बाद में, तो अभी इसकी कीमत है 4840। तो यहाँ कितना दे रखा है इसकी कीमत, यहाँ तो दे रखा है 484 और यहाँ 4840 है। इसका मतलब ये 10 गुना है इससे, ये 10 गुना है इससे, तो ये भी 10 गुना होगा। तो इसका मतलब इसका 10 गुना कितना होगा, 6250। तो मतलब जब टीवी खरीदा 1999 मतलब बिफोर हुआ, तो ये बिफोर का, ये आफ्टर का, ये 2001 मतलब आफ्टर का। तो जब टीवी खरीदा तो 6250 का था, हर साल 12% के हिसाब से घट घट के 4840 हो गया 2001 में। तो हमें पूछा खरीदा तब कितने का था, खरीदा तब इतने का था, तो 6250, यानी कि यहाँ देख लो, यहाँ कोई ऑप्शन नहीं है, इसका आंसर होगा नॉन ऑफ these. जहाँ कोई ऑप्शन नहीं है इसका आंसर क्या होगा, नॉन ऑफ these आ जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन बनाइए, ये वैसा ही क्वेश्चन है जैसा मैंने अभी आपको बोला है डिप्रेशिएशन वाला। ये बताइए बना के, ये बना के बताइए, आप लोग ट्राई करते रहिए। क्वेश्चन बोल रहा है the value of a machine depreciate 10% annually, मतलब एक मशीन की कीमत 10% हर साल घटेगी। फिर पूछ रहा है if the present value of the machine is 1 lakh, अगर अभी कीमत है मशीन की 1 लाख रुपए, then the total depreciation during 2 year hence will be, तो 2 साल के बाद तक में टोटल कितना डिप्रेशिएशन होगा, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, कितना पैसा की कम हो जाएगा, ये क्वेश्चन पूछ रहा है, राइट। देखो समझो बात को, 10% दे रखा डिप्रेशिएशन, तो आपको पता है 10% का मतलब एक बट्टे दस, दस रुपये का अगर कोई सामान है तो 9 का हो जाएगा, क्योंकि इस बार कीमत घट रही है, बढ़ नहीं रही है। और 2 साल बोल रहा है तो इसका पावर करोगे भाई 2, तो 100 रुपये का अगर कोई सामान है तो ये 81 रुपये का हो जाएगा, 100 का सामान 81 का हो जाएगा। अब समझो ये हो गया प्रेजेंट वैल्यू या बिफोर वाला वैल्यू जिसको आप कहते हो, ये हो जाएगा पास्ट वाला, आगे वाला, मतलब पास्ट क्या फ्यूचर वाला बोलो तो ये आगे की वैल्यू होगी फ्यूचर की, या आफ्टर वाली वैल्यू होगी। अब ये बोल रहा अभी इसकी कीमत 1 लाख है, यहाँ तो 100 है, तो 100 की कीमत है 1 लाख, देखो ये दो जीरो दो जीरो कैंसिल, एक हज़ार गुना ज़्यादा है ये, इससे एक हज़ार गुना ज़्यादा है, तो ये भी एक हज़ार गुना ज़्यादा, इसमें एक हज़ार से गुना करोगे तो होगा इक्यासी हज़ार। तो एक लाख का सामान दो साल बाद इक्यासी हज़ार रुपये का हो जाएगा। एक लाख का सामान दो साल बाद इक्यासी हज़ार रुपये का हो जाएगा। तो बोल रहे हैं दो साल के ड्यूरेशन में, दो साल में कितने की कमी होगी? तो दो साल में एक लाख का सामान हो जाएगा इक्यासी हज़ार का, कितने की कमी आ रही है? उन्नीस हज़ार का। कमी कितने की आ रही है? एक लाख में से इक्यासी हज़ार घटा दो, उन्नीस हज़ार का, तो कितना आंसर आएगा? नाइनटीन थाउजेंड। यानी कि इसका भी ऑप्शन नहीं दिया है यहाँ कोई भी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइनटीन थाउजेंड, यानी कि नॉन ऑफ these. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलो ये क्वेश्चन देखो, इसको ट्राई कीजिए। सनी का आंसर टेन आ रहा है। हम्म, और किसी का कोई आंसर आ रहा है? जल्दी बताइए। और किसी का कोई आंसर आ रहा है? चलो अभी मैं बता दे रहा हूँ, समझो। क्वेश्चन दे रहा है a sum amounts to four eight four zero in eleven years. देखो ऐसा भी क्वेश्चन आता है, मतलब कुछ पैसा, मूलधन यह दिया ही नहीं है, कुछ पैसा ग्यारह साल में चार हजार आठ सौ चालीस रुपये हो जाता है चक्रवृद्धि ब्याज से, और बारह साल में पाँच हजार तीन सौ चौबीस रुपये हो जाता है। तो बोल रहा find the rate percent, rate कितना निकलेगा ये पूछा। मैंने आप लोगों को शुरू में क्या सिखाया है, रेट मतलब होता है रूट, रेट मतलब क्या होता है? रूट। अब यहाँ एक बात समझना, जब ऐसे दो दो टाइम देना, ग्यारह साल और बारह साल, तो हमेशा ऐसे सवाल में आपको क्या करना है, इनको डिफरेंस बारह माइनस ग्यारह, एक साल, हमें एक साल के हिसाब से निकालनी है, समझे? बारह माइनस ग्यारह करो, अगर यहाँ बारह चौदह दिया है, कुछ भी दिया नहीं, इन दोनों का डिफरेंस निकालो, जितना साल आ रहा है, एक साल आ रहा है। मैंने आपको क्या सिखाया शुरू में, दो साल आएगा स्क्वायर रूट, तीन साल आएगा क्यूब रूट, चार साल आएगा दो बार स्क्वायर रूट, और एक साल आएगा तो डायरेक्ट आंसर, कोई स्क्वायर रूट उसको नहीं, डायरेक्ट आंसर। तो यहाँ क्या आ रहा है, एक साल। अब देखो चा अड़तालीस सौ चालीस रुपये ग्यारहवें साल में कितना आ रहा है, चार हजार आठ सौ चालीस, और बारहवें साल में हो रहा है पाँच हजार तीन सौ चौबीस हो रहा है। तो ये यहाँ पे मूलधन हो जाएगा, ये हो जाएगा मिश्रधन, क्योंकि ग्यारह साल में इतना है, बारहवें साल में इतना है, इसका मतलब यहाँ से यहाँ हो रहा है, यहाँ से यहाँ हो रहा है, बस और कुछ नहीं करना हमें।
अब बारह माइनस ग्यारह एक साल, तो इसका रूट तो निकाल नहीं सकते जब एक साल दिया है, तो इसको डायरेक्टली काटना होगा। अब इसको काटोगे तो मुझे तो आइडिया है, आप देख लो, इसको चार सौ चौरासी से काटोगे ये होगा दस, इसको चार सौ चौरासी से काटोगे ये होगा ग्यारह। आप दो दो से काट के भी छोटा करके लाओगे तो दस से ग्यारह होगा, और दस से ग्यारह होने का मतलब प्रिंसिपल है दस रुपये, और इनके बीच का डिफरेंस होता है इंटरेस्ट, दस ग्यारह में से दस गया एक रुपये इंटरेस्ट, तो दस रुपये मूलधन एक रुपये इंटरेस्ट मतलब एक बट्टे दस, और एक बट्टे दस का मतलब आप सब जानते हो कितना होता है, दस परसेंट, शुरू से बता रहा हूँ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दस percent. Ten percent is the right answer of this question. तो जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे आप इस तरह से बना लोगे, बस इतना ध्यान रखना है कि दो अलग अलग साल देंगे, इनको माइनस कर लेना है, और फिर जो वैल्यू आएगा, फिर जो वैल्यू आएगा वो आपका आंसर आएगा। हाँ अंकित क्या बोलो, टेन आ गया, ठीक है ठीक है, very good very good very good, ठीक। हम्म, चलिए ये देखिए, इसका बताइए क्या आएगा, इसका बताइए क्या आएगा, इसका बताइए क्या आएगा, समझ लो मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। देखो, a sum of money becomes three thousand six hundred in two years, दो साल में कुछ पैसा छत्तीस सौ हो जाता है, and five one eight four in four years, और चार साल में वही पैसा इक्यावन सौ चौरासी रुपये होता है। दो साल में छत्तीस सौ, चार साल में इक्यावन सौ चौरासी सौ रुपये। On compound interest find the rate of compound interest. तो सबसे पहले मैंने क्या बोला, जो टाइम है उसको माइनस करो, चार माइनस दो, फोर माइनस टू, यानी कि टू इयर्स। तो हमें समझना है कि टाइम टू इयर्स है, समझ में आ गया, टाइम कितना है, टू इयर्स है। अब देखो कितना है, तीन हज़ार छः सौ, पहले कितना, तीन हज़ार छः सौ, तो यही हो गया आपका प्रिंसिपल। उससे कितना होता है, इक्यावन सौ चौरासी, ये हो गया अमाउंट। अब भाई इसको काटना है आपको, उसके बाद उसका स्क्वायर रूट करना है, पहले मत करना है। देखिए उसको काटोगे, छत्तीस से काटोगे तो ये सौ हो जाएगा, इसको एक सौ चौवालीस हो जाएगा, इसको और काट दोगे चार से तो ये पच्चीस हो जाएगा, इसको चार से काटोगे छत्तीस होगा, तो पच्चीस से छत्तीस होगा। दो साल का मतलब मैंने आपको बताया स्क्वायर रूट, यहाँ दो लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दो साल का मतलब स्क्वायर रूट होता है, इसका क्या करोगे, स्क्वायर रूट करोगे, तो ये क्या आएगा, पाँच, और ये आएगा छः, मतलब मूलधन है पाँच रुपये और इनके बीच का जो गैप होता है इंटरेस्ट है एक रुपये। तो एक बट्टे पाँच कितना होता है बताओ, एक बट्टे पाँच आप जानते हो कितना होता है, बीस परसेंट। कितना होता है, बीस परसेंट। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी परसेंट, यानी कि C is the right answer of this question.